STV news surat bell icon को क्लिक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए।
नमस्कार, मैं हूं नीरव जोशी और बहुत बहुत स्वागत है आपका STV News में।
हिंदी फिल्म इंडस्ट्री या बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में सोमवार को एक प्रत्याशित घटना हुई। बॉलीवुड के 34 बड़े प्रोडक्शन हाउसेस और चार संस्थाओं ने दो न्यूज़ चैनल के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में सिविल सूट दायर किया ताकि न्यूज़ चैनलों पर बॉलीवुड की छवि बिगाड़ने से रोका जा सके। ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी मीडिया हाउस के खिलाफ एक्शन लेने के लिए बॉलीवुड एकजुट हुआ है। सूट फाइल करने वालों में बॉलीवुड की खान तिकड़ी के अलावा अक्षय कुमार और अजय देवगन जैसे बड़े नाम भी शामिल हैं, जिनके प्रोडक्शन हाउसेज की ओर से यह वाद दायर किया गया है। हालांकि निर्माता और निर्देशक राम गोपाल वर्मा ने इस कार्रवाई को विलंबित और ठंडा करार दिया है। रामू ट्विटर के जरिए काफ़ी अरसे से बॉलीवुड को एक्शन लेने के लिए कहते रहते हैं और ड्रग्स केस की जांच के दौरान जब बॉलीवुड को लेकर काफ़ी नकारात्मक कहा गया और दिखाया गया, तब भी राम गोपाल वर्मा ने एक्शन लेने की बात कही थी। अब उन्होंने ट्वीट करके कहा कि बॉलीवुड की प्रतिक्रिया विलंबित और ठंडी है। सभी शीर्ष लोगों का दिल्ली उच्च न्यायालय से शिकायत करना ये ऐसा है जैसे कोई स्कूली बच्चा अपने टीचर से कह रहा हो कि टीचर टीचर ये अर्नब मुझे गाली दे रहा है। रामगोपाल वर्मा ने ये साफ शब्दों में ट्वीट करके कहा। बॉलीवुड के दिल्ली हाईकोर्ट जाने के बाद से ही सोशल मीडिया में इसको लेकर बहस छिड़ी हुई है और सोमवार को इस खबर के आने के बाद सोशल मीडिया में बॉलीवुड का बायकॉट करने की मुहिम भी चल पड़ी थी। वहीं कंगना रनावत ने बॉलीवुड प्रोड्यूसर्स के रिएक्शन की तीखी आलोचना करते हुए एक बार फिर बॉलीवुड की तुलना गटर से की थी।